हेलो फ्रेंट्स मेरे चैनल नैचुरल ब्यूटी में आप सभी लोगों का स्वागत है अगर आपके भी चैरे में इसकीन में को किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम है या आपके चैरे में निखार नहीं है या फिर आपके चैरे में डाक स्पोर्ट हो गए हो या आपके चैरे में बिंपल हो गए हूँ तो आपकी बहुत सारी समस्या बस इस पैक से खतम हो जाएगी तो आप अगर मेरा चैनल आपको पसंद आता है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक से और सस्क्राइब जरूर करिएगा आईए देखते हैं इस रेमेडी को हम बनाते कैसे हैं हमें वन टेबल इस्पून औरेंज पील पाउडर हमने ले लिया है इसमें आपको मिलाना है कच्चा दूद अगर कच्चा दूद आपके पास ना हो तो आप पका भी ले सकते हैं लेकिन कच्चे दूद ज़्यादा फायदा करता है हमारी इस्कीन के लिए इसको आप अच्छे से मिक्स कर लें मिक्स करके इसका अच्छे से ब्लैंड बना लें और इस पैक को आपको हफ्ते पे दो बार प्राय जरूर करना है और इस पैक को अपने फेस वास करने के बाद अपने इसकीन पे अच्छे से अपलाई कर लें यह आपके चहरे को गूरा करेगा और आपके डा की स्पोर्ट को लाइट करेगा अगर आपके चहरे में निखार नहीं होता है तो यह निखार भी लाने का काम करेगा अगर मेरी रेमेडी आप लोगों को पसंद आती है तो लाइक से जरूर करिएगा अब इसे हमें कम से कम 15-20 मिनट तक इसी तरीके से लगा रहने देंगे और जब हम इसे वॉस करेंगे तो इसे हम ठंडे पानी से हलका हलका मसाज करते हुए हमको इसको स्क्रब करते हुए हटाना है तो अब हम इसे 15 मिनट के लिए इसी तरीके से छोड़ देंगे आएए फ्रेंड्स देखते हैं कि इसे हम रिमूब करके इसका रिजल्ट यह पैक है जो अब सूप चुका है 15-20 मिनट इसे हो चुके हैं अब इसको मैं आप लोगों के सामने ही रिमूब कर रही हैं आप लोग भी इसका फाइनल रिजल्ट देखिये अच्छे से साफ कर लेंगे देखिये आपकी भी इसकी इसी तरीके से साफ और गोरी और निकरी हो जाएगी तो इस रेमेडी को जरूर से जरूर ट्राइए करिए और अगर मेरी रेमेडी आप लोगों को पसंद आती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा वीडियो देखने के लिए धन् सब्क्रेंड़स